Hello guys, LearnifyIQ के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अविनाश प्रताप सिंह और हम इस सीरीज़ में environment पढ़ रहे थे। अभी तक हमने अपनी environment बुक से आठ चैप्टर कवर कर लिए हैं। अब हम नाइन्थ चैप्टर शुरू करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो अब हमारा नाइन्थ चैप्टर है वो है biodiversity conservation पे। अभी तक हमने लास्ट जो चैप्टर पढ़ा था उसमें पढ़ा था biodiversity होती क्या है, उस पर थ्रेट्स पढ़े थे, उसके थ्रेट्स के इम्पैक्ट पढ़े थे, उसके जो biodiversity के लॉस पढ़े थे और भी कई डेफिनेशन उससे रिलेटेड हमने पढ़ रखी हैं। लेकिन अब इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि biodiversity conservation होती कैसे है, इंडिया में कौन-कौन से लॉज हैं, किस तरीके से हम biodiversity अपने कंट्री में प्रोटेक्ट कर रहे हैं, या फिर कौन-कौन से इंटरनेशनल लॉज हैं मेजर बड़े वाले जो biodiversity conservation को मॉनिटर करते हैं। तो देख लेते हैं। तो बेसिकली जो biodiversity conservation है ना, उसको हम शुरू में कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं, In-situ conservation और Ex-situ conservation. In-situ conservation ऐसा conservation है कि आप जंगल में ही जब conservation करने लगे तो उसको हम बोलते हैं In-situ conservation. और Ex-situ conservation मतलब कि जंगल में मान लीजिए कोई स्पीसीज़ की पॉपुलेशन बहुत कम हो गई है, आपको विश्व, आपको भरोसा नहीं है कि वो वहाँ पे सर्वाइव कर पाएगी कि नहीं, तो उस केस में आप क्या करेंगे, जंगल से उस स्पीसीज़ को पकड़ के ले आएँगे, उसके पार्टनर को पकड़ के लाएँगे, और जैसे ज़ू हो गया है ना, या प्लांट्स के केस में बॉटनिकल पार्क हो गए, तो उस केस में आप इनको दूसरी जगह ले जाके इनकी मेटिंग करवा के इनकी पॉपुलेशन इंक्रीज़ करने की कोशिश करेंगे, है ना। तो बड़ा डिफरेंस यही है In-situ conservation और Ex-situ conservation में। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं इन सीटू का, In-situ conservation को और क्या बोलते हैं, ऑन साइट conservation, मतलब जहाँ पे वो जानवर रहता है उसी साइट पे हम conservation करते हैं, तो उसे बोलते हैं In-situ conservation. When we conserve and protect the whole ecosystem, its biodiversity at all level is protected, है ना। एग्जाम्पल में क्या है, if we save entire forest to save the tiger, तो मतलब टाइगर जहाँ रहता था तो टाइगर का सर्वाइवल सुनिश्चित करने के लिए हम पूरे फॉरेस्ट को ही सेव करेंगे, ताकि वहाँ जो डियर है वो अच्छे से रह सके, ताकि वहाँ जो टाइगर के पानी पीने की व्यवस्था है वो अच्छी सी बनी रहे। तो मतलब पूरी तरीके से जब हम हर चीज़ में conservation करेंगे तभी जाके अल्टीमेटली टाइगर कंजर्व हो पाएगा। तो इसको हम क्या बोलते हैं, In-situ conservation. इसके टाइप क्या है, एग्जाम्पल क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व इसका एग्जाम्पल है, है ना। हम किसी एरिया को बायो, बायोस्फीयर रिजर्व जब डिक्लेयर कर देते हैं तो उस एरिया में जो भी स्पीसीज रहनी है वो कंजर्व होने लगेंगे ऑटोमेटिकली, है ना। Similar is the case with national park, sanctuaries, reserve forest, protected forest और नेचर रिजर्व। तो ये सारे किसके एग्जाम्पल हैं, In-situ conservation के एग्जाम्पल्स हैं ये। इसके बाद है Ex-situ conservation. Ex-situ को ऑफ साइट conservation भी कहते हैं। जैसे अभी मैंने बताया था कि आप बेसिकली जहाँ वो जानवर रह रहा है उसको वहाँ से उठा के कहीं एक प्रोटेक्टेड फैसिलिटी में ले जाते हैं, ताकि सुपरवाइज तरीके से उनकी ब्रीडिंग करवा के उनकी पॉपुलेशन आप बढ़ा सके। तो when animal और plant is endangered और threatened and needs urgent measure to save it from extinction, Ex-situ conservation is used, है ना।
Where animal will be taken to specific specially designed facilities where they are bred on supervision. तो ये आप देख लीजिए, एग्जाम्पल इसके एक्वेरियम है, है ना। आ-, आप फिश जो नदियों में होती है, जो समुद्रों में होती है, उसको फिश को आप पकड़ के ले आते हैं, एक्वेरियम्स में रखते हैं, है ना। Botanical gardens, botanical garden basically इसका मतलब ये होता है कि आप एक, एक स्पेसिफिक एरिया में, सपोज़ करिए एमपी का कोई शहर है इंदौर, इंदौर में आपने एक बॉटेनिकल गार्डन बनाया है ना, तो आप क्या करोगे, आप लद्दाख से भी प्लांट लेके आओगे यहाँ लगा दोगे, आप कन्याकुमारी से भी प्लांट लेके आके यहाँ लगाओगे, आप गुजरात से भी प्लांट लेके आओगे यहाँ लगाओगे, और आप विदेशों से भी प्लांट लेके आओगे लगाओगे। सो बेसिकली बाहर बाहर के सारे प्लांट्स यहाँ पे आपको बॉटेनिकल गार्डन में मिल जाते हैं। इसका कॉन्सेप्ट ही यही होता है कि अलग-अलग डाइवर्सिटी प्लांट्स की शो करना, है ना। फिर ऐसे क्रायो प्रिजर्वेशन होता है। क्रायो प्रिजर्वेशन का मतलब है कि एक्सट्रीमली कोल्डर टेम्परेचर में जो हमारे सेल्स हैं, हमारे डीएनए हैं, उनको प्रिजर्व करना, है ना। फिर डीएनए बैंक है, डीएनए बैंक भी यही काम करता है। फिर जूज हो गए, है ना, एनिमल के कंजर्वेशन के लिए। तो इस वीडियो में हम In-situ Conservation पढ़ेंगे, उसके टाइप्स देख लेते हैं डिटेल में, और लॉज कौन कौन से हैं In-situ Conservation से रिगार्डिंग उसको देख लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो ये एक UPSC 2011 का पीवाईक्यू था। देखिए क्या बोल रहा है, which one of the following is not a site for In-situ method of conservation of flora, है ना। तो In-situ method का एग्जाम्पल पूछ रहा है कि क्या नहीं है In-situ में। तो In-situ में हमने देखा था बायोस्फीयर रिजर्व होता है, बॉटनिकल गार्डन नहीं होता है, नेशनल पार्क होता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता है ना। तो हमारा इसका आंसर ये होगा कि बॉटनिकल गार्डन, ये तो Ex-situ का एग्जाम्पल है, Ex-situ अभी हमने देखा है ना। तो इस तरीके के क्वेश्चन बन जाते हैं UPSC एग्जाम में। अब देखिए जो हमारी पहली हेडिंग है ना In-situ Conservation में, जो पहला टाइप है वो है रिजर्व्ड और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के ऊपर। तो reserve protected forest basically notify कौन करता है, स्टेट गवर्नमेंट, है ना। और कौन सी पावर के अंदर नोटिफाई करती है ये, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927। इस एक्ट की पावर को यूज़ करके स्टेट गवर्नमेंट नोटिफाई करती है कि ये एरिया रिजर्व फॉरेस्ट कहलाएगा, रिजर्व्ड फॉरेस्ट या फिर प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट। यूजुअली क्या होता है ना, जब हम नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहते हैं तो सामान्य तौर पे हर जगह को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाने से पहले उसको पहले रिजर्व फॉरेस्ट बनाया जाता है, फिर प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट बनाया जाता है, या फिर प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट बना के फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाते हैं, फिर आगे ऐसे इंक्रीज़ करते हैं, है ना। तो मतलब ये कह लीजिए इनिशियल स्टेप होता है कि कोई भी एरिया में अगर कंजर्वेशन स्टार्ट करना है तो या तो उसको प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट बना देंगे या रिजर्व फॉरेस्ट बना देंगे, फिर उसका प्रोटेक्शन लेवल स्टेटस बढ़ाते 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 उसको पहले वाइल्ड लाइफ बनाएँगे सेंचुरी, फिर उसी का प्रोटेक्शन अपग्रेड करके नेशनल पार्क में बना देते हैं। तो ये एक इनिशियल स्टेप की तरह काम करता है। रिजर्व्ड और फॉरेस्ट और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में अंतर क्या है वो देख लेते हैं। तो हमारा रिजर्व्ड प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट। तो यहाँ रिजर्व फॉरेस्ट में सारी activities like hunting, grazing banned होती है अनलेस अलाउड। अनलेस अलाउड का मतलब क्या है कि नॉर्मली जो रूल है कि यहाँ पे ऑलरेडी अपने आप में बैंड ही रहेगी, लेकिन हो सकता है कहीं कहीं स्पेशल केस को देख के वहाँ के जो लोकल ऑफिसर्स हैं वो अलाउ कर दें, है ना। तो अगर वो अलाउ करते हैं हंटिंग और ग्रेजिंग तो फिर तो ठीक है, अदरवाइज़ वहाँ पे बाई नेचर, बाई नियम, बाई रूल वो हंटिंग ग्रेजिंग ऑलरेडी बंद ही होती है। लेकिन प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में ऐसा केस नहीं होता। प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में बहुत ऑफन देखने को मिलता है कि जो आसपास की कम्युनिटी है ना, ट्राइबल कम्युनिटी कोई आसपास रह रही है या फिर नॉर्मल लोग ही जो रह रहे हैं आसपास जंगलों के, उनको यूजुअली राइट्स दे दिए जाते हैं, है ना, कि वो फॉरेस्ट में जाके अपनी लकड़ी उठा सकते हैं, वो फॉरेस्ट से तेंदू पत्ता ला सकते हैं, ये है ना, ये सारा चीज़ फॉरेस्ट पे अगर वो डिपेंडेंट है तो उनको अलाउ कर दिया जाता है। यही दो मेजर डिफरेंस है इन दोनों में। इसके बाद देख सकते हैं कि प्रोटेक्शन के लेवल पे कैसा क्रोनोलॉजी बनता है। तो सबसे हाईएस्ट प्रोटेक्शन कहाँ होता है? नेशनल पार्क में, फिर उसके बाद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, फिर रिजर्व फॉरेस्ट में और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में। तो आपने देख ही लिया एक्टिविटीज़ कितनी अलाउड है, उस बेसिस पे ये प्रोटेक्शन होता है कि प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में तो अलाउ कर देते हैं आसपास की कम्युनिटी को, रिजर्व फॉरेस्ट में बैंड होती है अनटिल अनलेस परमिट करते हैं, है ना, रूल ला के अलग से। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का भी अपना नियम है और नेशनल पार्क का भी अपना नियम है, उसको हम देख लेते हैं। चलिए अब आगे चलते हैं। तो अब हमारी जो नेक्स्ट हेडिंग है वो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के ऊपर या फिर वाइल्ड लाइफ रेफ्यूजेस के ऊपर। तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ बेसिकली बनाने का ऑब्जेक्टिव यही है कि कोई एंडेंजर्ड स्पीसीज अगर किसी एरिया में रह रही है तो उसको उसके नेचुरल environment में ही कंजर्व किया जा सके। तो इसीलिए एक प्रोटेक्शन स्टेटस दे दिया जाता है ताकि वहाँ पे हंटिंग ना हो सके, कोई उसको मार ना सके। तो ये सारे प्रोटेक्शन उसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से मिल जाते हैं। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को ही प्रमोट करके नेशनल पार्क घोषित किया जा सकता है। तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ का नोटिफिकेशन कौन देता है? It is also state government. फिर इसको कौन सी पावर के अंदर नोटिफाई किया जाता है? Wild life protection act 1972, है ना। तो इसमें आपको इस टाइप के जो क्वेश्चंस है ना, इसमें आपको यही याद रखना है कि कौन नोटिफाई कर रहा है, है ना, कौन सा लॉ है जो इसको पावर देख रहा है, दे रहा है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है यहाँ पे, है ना, एक्ट कौन सा, 1972 का। सो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ में बेसिकली जो कम्युनिटीज़ रहती हैं या फिर उसके अराउंड रहती हैं या फिर कुछ कम्युनिटीज़ जो उसके अंदर रहती हैं, उनको कितने राइट्स मिलेंगे वो डिसाइड कौन करता है? एक ऑफिसर, जिसको स्टेट गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है या अपॉइंट करती है। सिमिलरली जो स्टेट का चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन होता है, ये बेसिकली इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के ऑफिसर होंगे, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के, है ना। तो यही कंट्रोल करते हैं, मेंटेन करते हैं और मैनेज करते हैं किसको, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ को। अब जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ में क्या क्या अलाउड है वो देख लेते हैं। तो पहली बात तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के बारे में जानने वाली है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ में सेटलमेंट अलाउड नहीं होती अंदर। अगर कोई फॉरेस्ट को वाइल्ड लाइफ घोषित किया गया है मान लीजिए, और वहाँ बीच में कोई गांव रहता है, है ना, तो उस गांव को पैसे देके कोशिश की जाएगी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बाहर सेटल कर दें। फिर यहाँ पे जैसे कुछ लोग जो अंदर रह रहे हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के, जो नहीं जाते या फिर रिलोकेट नहीं कर पाते किसी और रीज़न से, उनके कुछ राइट्स अलाउ किए जा सकते हैं, but these rights are strictly regulated. इसका मतलब क्या है कि अलाउ तो कर देंगे ग्रेजिंग और फायरवुड कलेक्शन आप कर लो, लेकिन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के ऑफिशियल एक कड़ी नज़र रखेंगे ताकि कोई भी मिसयूज़ ना किया जाए किसी पर्सन के द्वारा, है ना। तो एक हायर लेवल पे मॉनिटरिंग है इस चीज़ की एज़ कंपेयर टू प्रोटेक्टेड या रिजर्व फॉरेस्ट। अब हम आगे चलते हैं। देन हमारा टॉपिक है टाइगर रिजर्व का। तो टाइगर रिजर्व का प्रोटेक्शन किसके इक्विवेलेंट होता है? वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के इक्विवेलेंट होता है। लेकिन इसको मॉनिटर कौन करता है? एन टी सी ए, है ना। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में देखा था हमने, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन करता था स्टेट का, है ना। लेकिन जो टाइगर रिजर्व होंगे उस केस में एन टी सी ए जो जो सेंट्रल लेवल पे बॉडी है हमारी, वो इसको मॉनिटर करती है। एन टी सी ए कैसे बनी थी? Under the provisions of wild life protection act 1972। Project tiger जो हमारा बन, बनाया गया था उसको इम्प्लीमेंट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी एन टी सी ए के पास ही थी। टाइगर रिजर्व जो देश में बनाए गए हैं कोर बफर स्ट्रेटजी से बनाए गए हैं। कोर बफर स्ट्रेटजी ऐसी होती है कि फॉरेस्ट के कई लेवल होते हैं, जैसे कोर लेवल पे जैसे टाइगर रिजर्व है तो कोर जो एरिया होगा टाइगर रिजर्व का वहाँ पे कुछ भी अलाउड नहीं होगा किसी भी हालत पे, है ना। फिर उसके बाद जो बफर एरिया होता है, बफर में कुछ एक्टिविटी अलाउ कर देते हैं ऐसे ऐसे, फिर जो उसके बाद नेटिव जो पॉपुलेशन होगी वहाँ तो फिर अलाउड ही रहता है। तो बफर इस एरिया इसलिए बनाया जाता है ताकि अगर कोर एरिया से टाइगर ऐसे मूव कर ले तो डायरेक्ट एनिमल और ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट ना हो, है ना, डायरेक्ट ह्यूमंस के एरिया में ना पहुंच जाए, बफर एरिया में घूमता रहे वापस फिर अपने कोर एरिया में चला जाए। तो ये स्ट्रैटेजी अपनाई जाती है। अब इसके बाद जो है हमारा नेशनल पार्क है, नेशनल पार्क देख लेते हैं। नेशनल पार्क को भी नोटिफाई कौन करता है? स्टेट गवर्नमेंट, है ना। नेशनल पार्क को पावर कहाँ से मिलती है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट से 1972। लेकिन डिफरेंस कहाँ से आता है? यही सेम प्रोविजंस तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में भी हमने देखे। तो कौन कौन सी चीज़ें अलाउड है उस बेसिस पे डिफरेंस आता है। जैसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कुछ राइट्स अलाउ कर देते थे, वो स्ट्रिक्टली मॉनिटर्ड तो होते थे बट फिर भी अलाउड थे। लेकिन नेशनल पार्क में कोई राइट्स अलाउड नहीं है। मतलब अगर नेशनल पार्क बन गया है तो वहाँ किस कोई भी तरीके के ग्रेजिंग राइट नहीं मिलते, ना ही आपको वुड कलेक्शन के राइट अंदर मिलेंगे। तो मतलब कुछ भी अलाउड नहीं है नेशनल पार्क के अंदर।
है ना। सिमिलरली जो लाइव स्टॉक ग्रेजिंग करती थी कम्युनिटी आसपास, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के केस में जो कंट्रोल्ड होती थी, लेकिन नेशनल पार्क के केस में बिल्कुल ये भी अलाउड नहीं है, टोटली बैंड। तो जो बाउंड्रीज होती हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ की, दीज आर नॉट स्पेसिफाइड, लेकिन जब नेशनल पार्क स्टेट गवर्नमेंट बनाती है तो उसको एक क्लियर बाउंड्री डिफाइन करके बतानी होती है। और ये बाउंड्री को सोचिए चेंज करने की पावर भी स्टेट गवर्नमेंट के पास नहीं है। स्टेट गवर्नमेंट ऐड तो कर सकती है कि नई ज़मीन हम इसको ऐड कर रहे हैं, है ना, लेकिन उससे घटा नहीं सकती। घटाने के लिए उसको रिकमेंडेशन चाहिए national board of wild life से। उसी रिकमेंडेशन के बाद स्टेट गवर्नमेंट कुछ बाउंड्री में चेंज कर पाएगी। तो एक आप देख सकते हैं कि हायर लेवल है, यहाँ पे कोई भी एक्टिविटीज़ अलाउड नहीं होती हैं। अब UPSC में क्वेश्चन भी इसी बेसिस पे बन जाएगा कि क्या चीज़ अलाउड है, किस में अलाउड है, है ना, कौन नोटिफाई कर रहा है, कौन सा एक्ट है जो पावर दे रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, इस पर क्वेश्चंस आते हैं। तो देखिए जून 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने एक रूलिंग दी थी कि mining within the national park and wildlife sanctuary shall not be permitted. तो मतलब उन्होंने माइनिंग और को बैन कर दिया है ना, पूरे नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ में। अब इसके बाद जो हमारा टॉपिक है बायोस्फीयर रिजर्व का है। तो बायोस्फीयर रिजर्व अपने आप में, आपने जब बायोस्फीयर पढ़ा था तो उसमें भी देखा था कि बड़े एरिया होते हैं बहुत, और जो हम बायोस्फीयर रिजर्व की हम इसमें यहाँ पे बात कर रहे हैं वो भी नेशनल पार्क से कहीं बड़े एरिया को हम यूजुअली बायोस्फीयर रिजर्व में कंसिडर करते हैं। सो यूनेस्को की डेफिनेशन आप देख सकते हैं। बेसिकली आपको बता दूं कि यूनेस्को ही रिस्पॉन्सिबल है बायोस्फीयर रिजर्व को नॉमिनेट करने का, है ना। नॉमिनेट मतलब रिकॉग्नाइज बेसिकली आप कह सकते हैं इंटरनेशनल लेवल पे। तो यूनेस्को की ही डेफिनेशन हम देख रहे हैं। UNESCO terms biosphere reserve as learning places for sustainable development involving the conservation of wildlife, plant, animal resources and the traditional life of tribals. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वाइल्ड लाइफ से, वाइल्ड लाइफ तो रिलेटेड है ही, सिमिलरली जो ट्रेडिशनल लाइफ है ट्राइबल्स की उसको भी कंजर्व करना है, एनिमल के रिसोर्सेज या प्लांट के रिसोर्सेज है जो उस फॉरेस्ट में उसे भी कंजर्व करना है। जो हमारे बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं, जैसे मैंने साइज़ में बताया कि may have one or more national park और wild life sanctuaries in it, है ना। तो मतलब एक या दो उससे ज़्यादा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नेशनल पार्क हो सकते हैं बायो-, बायोस्फीयर रिजर्व में। सो बेसिकली यूनेस्को का एक प्रोग्राम है जिसे बोलते हैं man and the biosphere programme, MAB programme, है ना। तो आपको याद रखना है MAB programme, man and biosphere programme किसका है, यूनेस्को का है। इसी प्रोग्राम से बायोस्फीयर पूरे अक्रॉस द वर्ल्ड रिकॉग्नाइज किए जाते हैं और इंडिया में भी जो हम रिकॉग्नाइज़ करते हैं वो इसी प्रोग्राम की गाइडलाइंस के थ्रू ही करते हैं। इसको नॉमिनेट कौन करता है कि हमारा इस चीज़ को बायोस्फीयर रिजर्व बनाया जाए? या नेशनल गवर्नमेंट, हर देश की गवर्नमेंट आएगी बोलेगी हमारे इस एरिया को बायोस्फीयर रिजर्व घोषित कर दो, है ना। तो फिर यूनेस्को में आप नॉमिनेट कर दोगे जब एक बार, तो फिर वो लोग अपना पढ़ेंगे, उसके बारे में समझेंगे और फिर उसको डिक्लेयर कर देंगे। लेकिन सिर्फ ये एक रिकॉग्निशन है यूनेस्को की तरफ से, है ना। जो इसका राइट होता है जुरिडिक्शन का, एडमिनिस्ट्रेशन का, वो स्टे उन्हीं नेशनल गवर्नमेंट के पास ही होता है और उन्हीं को, उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है उसका CONSERVATION करने का। तो यूनेस्को के मैन इन बायोस्फीयर प्रोग्राम के तहत ही इंडिया में भी कमेटी बनी है, Indian national man and biosphere committee. किसके अंडर है ये? Ministry of environment and forest के अंदर। अब इसे मिनिस्ट्री को हम बोलते हैं M O E F C C, ministry of environment forest and climate change, है ना। तो अब ये डेजिग्नेशन हो गई है, 2015 से हमने की थी, 2014 से चेंज कर दी थी। तो हमारी इस मिनिस्ट्री के अंदर भी एक कमेटी है इसके रिगार्डिंग, है ना। तो इसका काम क्या है इस कमेटी का? पोटेंशियल साइट ढूंढना for designation as biosphere reserve, है ना। तो क्या करती है इंडिया में कौन कौन सी पोटेंशियल साइट होती है जिसको हम डेजिग्नेट करा सकते हैं एज अ बायोस्फीयर रिजर्व, उनको ढूंढती है ये। कौन सा गाइडलाइंस यूज़ करके? यूनेस्को की गाइडलाइंस और क्राइटेरिया को ध्यान में रखते हुए। फिर उसके बाद जो एक बार जब पोटेंशियल साइट आइडेंटिफाई हो गई तो स्टेट गवर्नमेंट्स को बोला जाता है मैनेजमेंट एक्शन प्लान बनाने के लिए कि आप मैनेजमेंट कैसे करेंगे, है ना, उसका पूरा एक्शन प्लान बताने को। फिर उसको जो ये स्टेट गवर्नमेंट बना के भेजती है वापस, तो ये फिर मॉनिटर करती है उसको या फिर उसको अप्रूव करती है। जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है फाइनेंशियल असिस्टेंट भी देती है इस चीज़ के लिए। नॉर्थ ईस्ट स्टेट को 90 और 10 के रेशियो में और हिमालयन स्टेट नॉर्मल स्टेट्स में 60 टू 40 रेशियो में, मतलब सिक्सटी, सिक्सटी मनी लगाएगी सेंट्रल गवर्नमेंट और 40 को लगाना पड़ेगा स्टेट गवर्नमेंट को। यहाँ पे 90-10 का रेशियो है, मतलब 90 रुपये लगाएगी अगर 100 रुपये लगना है तो सेंट्रल गवर्नमेंट और 10 रुपये लगाएगी स्टेट गवर्नमेंट। अब हम आगे चलते हैं। तो यूनेस्को के क्राइटेरिया क्या है डेजिग्नेशन के बायोस्फीयर रिजर्व के? तो पहला क्राइटेरिया है कि a site must contain an effectively protected and minimally disturbed core area. तो मतलब कोई भी साइट है तो उसका एक कोर एरिया होना ही चाहिए, है ना। कोर एरिया से मतलब है कि यहाँ पे मिनिमम डिस्टर्बेंस हो या फिर ना ही हो कोई डिस्टर्बेंस, इसके ऊपर एक बफर एरिया होगा ही होगा, है ना। तो कोर एरिया होना चाहिए। फिर the core area should sustain viable population representing all trophic levels in ecosystem. मतलब जानवर की या फिर प्लांट्स की एक अच्छी खासी पॉपुलेशन भी इस कोर एरिया में होनी चाहिए ताकि फूड चेन बन सके, फूड वेब बन सके इस एरिया में। सिमिलरली एक मैनेजमेंट अथॉरिटी भी होनी चाहिए उस एरिया में, किसके cooperation with local tribal communities, जो कोऑपरेट करेगी लोकल ट्राइबल कम्युनिटी से। तो आपने देखा होगा कि बायोस्फीयर रिजर्व का ये भी क्राइटेरिया होता है कि उसको लोकल जो ट्रेडिशंस है ट्राइबल्स के उसको भी कंजर्व करना है वाइल्ड लाइफ और प्लांट्स के साथ साथ। फिर इसके बाद जो हमारा टर्म है एक सेविल स्ट्रैटेजी पे, तो इसको देख लेते हैं ये क्या है। सेविल बेसिकली एक सिटी है स्पेन में, है ना। तो यहाँ एक इंटर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी 1995 में, जहाँ पे ये स्ट्रैटेजी अडॉप्ट की गई थी। तो इसी स्ट्रैटेजी के अंदर ही जो क्राइटेरिया था कि सोशल, कल्चरल और स्पिरिचुअल एंड इकोनॉमिक नीड्स है सोसाइटी की बायोस्फीयर रिजर्व के साथ, उसको भी ऐड किया जाए along with scientific research. So इसमें बेसिकली आपको बस ये याद रखने की ज़रूरत है कि Seville strategy is related to biosphere reserve, है ना। और इसी से एसोसिएटेड क्या हो जाता है, यूनेस्को का MAP programme, man and biosphere programme. तो किसी से, किसी से भी रिलेशन करके आए तो आप बता सकते हो कि या तो बायोस्फीयर से रिलेटेड है, उसी से रिलेटेड है यूनेस्को का मैप, मैप प्रोग्राम, है ना। तो सेविल स्ट्रेटजी अगर इन दोनों के रेफरेंस में आती है तो आपको याद रखनी है कि किससे रिलेटेड है, बायोस्फीयर से रिलेटेड है। इसमें बात करी गई थी कि कि जो सोशल और कल्चरल और स्पिरिचुअल नीड्स है सोसाइटी की किसी बायोस्फीयर रिजर्व पे, उसको भी ऐड किया जाए एक क्राइटेरिया के तौर पे जो हम रिकॉग्नाइज जब करते हैं किसी बायोस्फीयर रिजर्व को, है ना। अब हम आगे चलते हैं। ये कोर बफर स्ट्रैटेजी देख लीजिए मैप प्रोग्राम की, है ना। कोर एरिया बेसिकली किसी भी बायोस्फीयर रिजर्व में ऐसा होगा जहाँ पे कोई भी एक्टिविटी अलाउड नहीं होगी। इंडिया के केस में कोर एरिया किसको बना देते हैं, नेशनल पार्क को, है ना, क्योंकि उसी में बस ऐस-, ऐसा है कि कोई एक्टिविटी अलाउड नहीं होती है। या सेंचुरी भी अलाउ करेंगे तो वहाँ पे भी कोई जो एक्टिविटीज़ है उनको अलाउ नहीं करेंगे। फिर इसके बाद बफर एरिया आता है किसी भी कोर एरिया के बाद। बफर एरिया का कॉन्सेप्ट यही है कि यहाँ पे लिमिटेड ह्यूमन एक्टिविटी होती है। मतलब जैसे रिक्रिएशनल में हम लोग कभी घूमने जाते हैं जैसे, है ना, जीप शिप से जाते हैं किसी नेशनल पार्क में, या फिर हम हमारे कोई प्रोफेसर हैं बॉटनी के, जूलॉजी के, जो जंगल में जाके रिसर्च करना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें कहाँ होती हैं, बफर एरिया में होती हैं, ताकि कोर एरिया में जानवरों को ना डिस्टर्ब किया जाए, बाहर ही आपको जो करना है कर लो। कोर एरिया में सिर्फ मॉनिटरिंग टीम जाती है, मतलब जो फॉरेस्ट ऑफिशियल के, जो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स होंगे सिर्फ वही जाते हैं कोर एरिया में, बाकी no human is allowed inside. तो कोर एरिया हम लोग अभी कभी अपने जीवन में नहीं देख पाएंगे, नॉर्मल पब्लिक जो है किसी भी जंगल का या किसी नेशनल पार्क का या किसी बायोस्फीयर रिजर्व का, हमें कहाँ ले, ले जाया जाता है एट मैक्स बफर जोन तक। फिर जो ट्रांजिशन एरिया होता है उसके बाद यहाँ पे इकोलॉजिकली सस्टेनेबल ह्यूमन सेटलमेंट और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ अलाउ की जा सकती है, जैसे टूरिज्म, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, ये सब ट्रांजिशन एरिया में अलाउड है। तो बेसिकली अलग-अलग प्रोटेक्शन के स्टेटस के लेवल पे कोर, बफर और ट्रांजिशन की जोन्स बनाई गई हैं। इनका पूरा मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि जो वाइल्ड लाइफ रहती है कोर एरिया में वो अनडिस्टर्ब रहे और पीसफुली रह सके। सिमिलरली उसको बाहर नहीं आना पड़े, और वो बाहर आए भी तो बफर एरिया तक आए, ताकि ह्यूमन से इंटरेक्शन वाइल्ड लाइफ का कमी रहे, कॉन्फ्लिक्ट कम हो और बाकी चीज़ें जो उससे रिलेटेड है। अब एक क्वेश्चन देख लीजिए, 2014 में आया था UPSC में, the most important strategy for conservation of biodiversity together with traditional human life is the establishment of. अब देखिए बॉटनिकल गार्डन तो इससे कोई रिलेटेड है ही नहीं, है ना, प्लांट से रिलेटेड है पूरा पूरा। फिर नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में कंजर्वेशन होता है, बट आपको पता है कि वहाँ ह्यूमन एक्टिविटीज़ अलाउड नहीं है। बायोस्फीयर के केस में बल्कि हमने अभी पढ़ा कि यहाँ पे जो ट्रेडिशनल ट्राइबल लाइफ है या फिर कल्चर है उसको भी प्रिजर्वेशन करने की बात होती है, है ना, तो इसीलिए इसका आंसर ए ही होगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि बेसिक डिफरेंस इन सब में क्या है, वो आपको अपने माइंड में रखना होगा, ताकि अगर क्वेश्चन घुमा के आए या फिर कैसे भी आए तो आपको समझ आ जाए कि क्या आपको टिक करना है उस केस में। अब हम आगे चलते हैं। इसके बाद हमारा टॉपिक है इको सेंसिटिव जोन्स का। ई एस जी आप बहुत बार न्यूज़ में सुनते होंगे, है ना। So eco sensitive zones notify कौन करता है? Ministry of environment forest and climate change, है ना, M O E F C C. तो ये कहाँ नोटिफाई की जाती है? नेशनल पार्क के अराउंड और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के अराउंड। इनका पर्पस क्या है? बेसिकली बफर जोन की तरह काम करना, या फिर जैसे आप बोल सकते हो शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करना, या एक ट्रांजिशन जोन की तरह काम करना, ताकि जो फॉरेस्ट का डिप्लेशन है वो मिनिमाइज़ किया जा सके, उसके साथ साथ ही ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को भी मिनिमाइज़ किया जा सके। तो इसके दो पर्पज़ हैं बनाने के, है ना। फिर जो national wild wild life action plan है ministry of environment forest and climate change का, वो कहता है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है उनको डिक्लेयर करना चाहिए जो लैंड है दस किलोमीटर तक का around national park and wild life sanctuary as eco fragile zone या ई एस जीज, है ना। लेकिन बहुत बार देखने को मिलता है कि ऐसा नोटिफाई स्टेट गवर्नमेंट नहीं करती या डिक्लेयर नहीं करती। बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट का ई एस जी के केस में रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि इनको आइडेंटिफाई करना है या सर्वे करना है इन एरियाज़ का, है ना। ये आइडेंटिफाई और सर्वे करके बताती हैं कि हाँ हम इतने एरिया को डिक्लेयर कर सकते हैं ई एस जी, लेकिन एक्चुअल डिक्लेरेशन या नोटिफिकेशन जो होता है इसका वो सेंट्रल गवर्नमेंट करती है, है ना। सेंट्रल गवर्नमेंट की मिनिस्ट्री जो है, ministry of environment forest and climate change, वो करती है। तो डिक्लेरेशन कौन करती है? स्टेट गवर्नमेंट। लेकिन जो नोटिफिकेशन एक्चुअली आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है? सेंट्रल गवर्नमेंट से। तो ये डिफरेंस आपको याद रखना है कि ultimately sites are notified by ministry of environment forest and climate change. फिर जो ई एस जीज हैं इनकी विड्थ भी अलग अलग हो सकती है हर अलग अलग केस के लिए। कहीं पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेंसिटिव एरियाज़ हैं तो उनको ज़्यादा मोटी ई एस जी बनाई जा सकती है, दस किलोमीटर के बियॉन्ड ई एस जी बनाई जा सकती है, है ना। तो ये सारे केस बाई केस डिफर करेंगे। देन सुप्रीम कोर्ट ने जून 2022 में एक डायरेक्शन दी थी कि हर प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास मिनिमम एक किलोमीटर का तो होना ही चाहिए ई एस जी, है ना।
इससे कम नहीं हो सकता। तो अब ये तो अब ये बेस कह लीजिए बन गया है कि एक किलोमीटर मिनिमम तो देना ही पड़ेगा उनको। उसके बियॉन्ड कहीं सेंसिटिव एरिया है तो उसको पाँच किलोमीटर कर सकते हैं, दस किलोमीटर सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है, तो वो तो है, लेकिन एक किलोमीटर का मिनिमम क्राइटेरिया तो हो ही गया है। फिर जो हमारे इको सेंसिटिव जोन्स हैं, ई एस जीज हैं, ये भी कौन से मॉडल पे बने होते हैं? कोर बफर मैनेजमेंट से। तो कोर एरिया तो वही एरिया होगा जो नेशनल पार्क होगा, है ना। उसके बियॉन्ड का जो ई एस जी का एरिया होगा उसमें हो सकता है कि कोई लेसर वाला हम दे दें, जैसे may be wild life sanctuary बना दें नेशनल पार्क के राउंड, या रिजर्व फॉरेस्ट बना दें नेशनल पार्क के राउंड, है ना। तो वो एक ई एस जी के तौर पे काम करेगा। फिर एक न्यूज़ है, Bhagirathi eco sensitive zone from Gaumukh to Uttarkashi was notified by government, central government. तो कहाँ Bhagirathi eco sensitive sensitive zone कहाँ पे है? गौमुख और उत्तरकाशी से। तो ये कहाँ आता है? उत्तराखंड में, यूके में, है ना। अब हम आगे चलते हैं। अब इसके बाद हम देख रहे हैं लीगल स्टेटस क्या है इको सेंसिटिव जोन का। तो इको सेंसिटिव जोन्स के बारे में खास बात यह है कि इसका कोई मेंशन नहीं मिलता कहाँ, environment प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में। तो ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है प्रीलिम्स में कि डायरेक्टली मेंशनड है ये टर्म की नहीं मेंशन है, तो आप ये आपको याद रखना होगा कि इसका मेंशन नहीं आता है। Environment प्रोटेक्शन एक्ट सिर्फ यही कहता है कि government of India can restrict area in which any industry operation और process shall or shall not be carried out subject to certain safeguard. हाँ, इसमें environment रूल में ये भी कहते हैं कि government of India can prohibit or restrict location of industries. तो ये जो पावर्स मिली हुई हैं इसी को यूज़ करके गवर्नमेंट ई एस जी नोटिफाई करती है। फिर कौन कौन सी एक्टिविटीज़ अलाउड है, रिस्ट्रिक्टेड है या प्रोहिबिटेड है वो देख लेते हैं। तो प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज़ कौन कौन सी है ई एस जी में? कमर्शियल माइनिंग अलाउड नहीं है, सॉ मिल्स आप नहीं बना सकते ई एस जी में, या फिर ऐसी इंडस्ट्री नहीं बना सकते जिससे पॉल्यूशन हो। कमर्शियल यूज़ ऑफ फायरवुड ये भी नहीं बना सकते। फिर मेजर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी ई एस जी वाले एरिया में प्रोहिबिटेड है। फिर टूरिज़्म एक्टिविटीज़ जो होती हैं, जैसे आप कोई फ्लाइंग बलून ले लें, हॉट एयर बलून या एयरक्राफ्ट ले लें छोटा, उससे आप प्रोटेक्टेड एरिया के ऊपर उड़ भी नहीं सकते, हो ना, वो भी बंद है। फिर कोई आप केमिकल नहीं डाल सकते या फिर कोई सॉलिड वेस्ट नहीं डाल सकते जो वाटर बॉडीज़ हैं उस एरिया में, है ना, ये सारी एक्टिविटीज़ बैंड है। रेगुलेटेड क्या है? Felling of trees, drastic change in agriculture system and commercial use of natural water resources including ground water, setting up of hotel, resort. तो ये सारी एक्टिविटीज़ रेगुलेटेड है, मतलब केस बाय केस डिफर करेगी, कहीं पे ज़रूरत है तो अलाउ कर दी जाएगी और कहीं पे ज़रूरत नहीं है तो नहीं अलाउ की जाएगी। ये परमिटेड कौन सा होता है? Ongoing agriculture, horticulture practices by local communities, rain water harvesting, organic farming, adoption adaptation of green energy, adoption of green energy, use of renewables. तो ये सारी एक्टिविटीज़ अलाउड है, है ना, कि पहले से कोई कम्युनिटी रह रही है, एग्रीकल्चर कर रही है या फिर हॉर्टिकल्चर कर रही है, तो उसको रोका नहीं जाएगा, उसके उसकी वो एक्टिविटीज़ अलाउड ही रहेंगी। या रेन वाटर हार्वेस्टिंग हो गया या ऑर्गेनिक फार्मिंग कोई कर रहा है तो वो सब अलाउड में आता है। तो ये सब आपने देख लिया। अब हम आगे चलते हैं।
तो ये UPSC 2014 का क्वेश्चन है, with reference to eco sensitive zones which of the following statement is are correct. तो जो हमारी पहली स्टेटमेंट है, eco sensitive zones are the areas that are declared under the wild life protection act. तो ये हमने ये देखा है कि ये नहीं है, हमारा है कि environment protection act, ये environment प्रोटेक्शन एक्ट 1986 वाला है ना। तो ये एक्ट्स आपको इसीलिए मैंने बोला था कि याद रखना है कि कौन सी एरिया को कौन सी एक्ट से पावर मिलती है, किस एक्ट से वो नोटिफाइड होता है, तो है ना। तो ये स्टेटमेंट हमारी पहली गलत हो गई। The purpose of declaration of eco-sensitive zone is to prohibit all kind of human activities in those zones except agriculture. तो ESG का कॉन्सेप्ट ही वही है, बफर और कोर वाला, है ना। कोर और बफर पे बेस्ड है ESG। तो कोर तो हमारा नेशनल पार्क वगैरह होता था, वहाँ पे ज़रूर बैंड होती है सारी एक्टिविटीज़, लेकिन ये ESG यूजुअली बफर के एरिया में बनाया जाता है, तो यहाँ पे all kind of human activities are not banned. तो ये यहाँ पे होगा आंसर नीदर, है ना। अब हम आगे चलते हैं। फिर इसके बाद हमारा जो टॉपिक है वो है कंजर्वेशन रिजर्व। तो कंजर्वेशन रिजर्व को नोटिफिकेशन स्टेट गवर्नमेंट ही कर रही है, है ना। इसका पर्पस बेसिकली क्या होता है कि अगर मान लीजिए दो नेशनल पार्क है, नेशनल पार्क नेशनल पार्क, इनको जोड़ने के लिए बीच के एरिया को कंजर्वेशन रिजर्व बना दिया जाएगा। लेकिन ये नोटिफाई करने से पहले स्टेट गवर्नमेंट जो होती है वो लोकल कम्युनिटी जो है वहाँ पे उससे कंसल्ट करेगी, है ना, उनसे बात करेगी, उनको बताएगी कि हम ऐसा कर रहे हैं ताकि उनको कोई दिक्कत ना हो। ये बनाया क्यों जाता है? ताकि एक नेशनल पार्क से दूसरे नेशनल पार्क जो जानवर है वो जा सके बिना ह्यूमन के एरिया में जाने के बजाय। फिर इसके बाद है कम्युनिटी रिजर्व। तो कम्युनिटी रिजर्व के बारे में ख़ास बात क्या है कि किसी प्राइवेट लैंड में भी घोषित किया जा सकता है और कोई कम्युनिटी लैंड में भी घोषित किया जा सकता है। लेकिन कब करेंगे? जब लोग खुद वहाँ के आके बोलेंगे। मान लीजिए कोई कम्युनिटी है, वो अपने किसी एक सेक्रेड फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करना चाहती है, छोटा सा उसका कोई फॉरेस्ट है, है ना, तो उसको वो प्रोटेक्ट करना चाहती है बाहर के लोगों से। तो उस केस में क्या होगी, वो स्टेट गवर्नमेंट को बोलेगी कि हमारे इस एरिया को आप कम्युनिटी रिजर्व में घोषित कर दीजिए, तो, तो उसको गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट घोषित कर देगी। लेकिन इसका नियम क्या है कि ये लैंड जो है ये किसी नेशनल पार्क या सेंचुरी या कंजर्वेशन रिजर्व का पार्ट नहीं होना चाहिए, है ना। तो ये अलग से अगर कोई एरिया है, अलग से कोई छोटा सा फॉरेस्ट है तो ठीक है। इसमें क्या होता है, जो राइट होता है लोगों का यहाँ जो रह रहे हैं वो अफेक्ट नहीं होता। क्यों? क्योंकि लोगों ने ही इनिशिएट किया है, उन्हीं का राइट खत्म हो जाएगा तो वो लोग इनिशिएट ही क्यों करेंगे। तो कम्युनिटी रिजर्व का ये पर्पस है, टू प्रोटेक्ट ऐसे जो अलग से आइसोलेटेड पैचेस हैं या फिर कोई इंपॉर्टेंट है किसी कम्युनिटी के लिए कोई लैंड, उसको प्रिजर्व करना। प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं, these has been defined under the wild life protection act.
प्रोटेक्टेड एरियाज़ में क्या क्या आते हैं हमारे? National park, sanctuaries, conservation reserve और कम्युनिटी रिजर्व्स। प्रोटेक्टेड एरिया क्या क्या कहलाएंगे? ये चारों, है ना। सेंचुरीज प्रोटेक्टेड एरिया है, कंजर्वेशन रिजर्व प्रोटेक्टेड एरिया है, कम्युनिटी रिजर्व प्रोटेक्टेड एरिया है नेशनल पार्क के साथ साथ। अब इसके बाद जो हमारा टॉपिक है वो है सेक्रेड ग्रोव्स का। तो sacred groves are tracts of forest preserve by ancient societies on religious and cultural grounds. All trees and wild life within were venerated and protected by the communities. तो ये ऐसे पैचेस हैं जहाँ पे जो कम्युनिटी रह रही हैं आसपास उनको उनकी पूजा करती हैं, है ना। मान लीजिए कोई ट्राइब है, वो वो किसी फॉरेस्ट के पैच की पूजा करती है, अपने उनके भगवान उसमें बसते हैं, है ना। तो उस केस में उसको हम बोलते हैं सेक्रेड ग्रोव्स है। तो ऐसा रिकॉग्निशन भी स्टेट गवर्नमेंट देती है। Sacred groves are found in Khasi Jaintia hills of Meghalaya, Aravalli hills of Rajasthan, Western Ghats of Karnataka, Maharashtra, Chanda and Bastar area of Chhattisgarh. इसके अलावा भी जो हिमाचल और हिमालयाज़ के एरिया है वहाँ पे भी आप पहाड़ी लोगों से पूछेंगे अगर जाएंगे वहाँ पे तो ऑलमोस्ट सबके यहाँ ऐसा पहाड़ी का कुछ कुछ पैच होता है जहाँ की वो पूजा करते हैं, जहाँ उनकी लोकल उनका लोकल भगवान के तौर पे इस्टेब्लिश्ड हैं। तो ये आपको पूरे देश में अक्रॉस में आपको देखने को मिलेंगे, मेनली पहाड़ी एरिया में या फिर जंगल वाले एरियाज़ में। जो हमने कम्युनिटी रिजर्व देखा था ना, उसी के अंदर ये आता है बेसिकली कि कम्युनिटी रिजर्व का ही एक काइंड ऑफ कह लीजिए टाइप है सेक्रेड ग्रोव्स। तो यहीं तक हमारे In-situ Conservation मेथड्स के टाइप थे और अलग-अलग डेफिनेशंस थी। ये सारा चैप्टर एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से, तो आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे और लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो नेक्स्ट वीडियो आए Ex-situ मेथड्स पे उस पर भी आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। Thank you.